बीजेपी प्रवक्ता नूपुर शर्मा को धमकियाँ मिल रही हैं और इस बात की जानकारी उन्होंने सोशल मीडिया के ज़रिए दी है। आपको मैं बता दूँ कि ये धमकियाँ उनके मुताबिक एक टीवी शो यानी एक डिबेट में जो उनका बयान है आपत्तिजनक, उसे लेकर उन्हें धमकियाँ मिल रही हैं। लेकिन इस बयान को लेकर के जिसे आपत्तिजनक कहा जा रहा है, जो आपने बयान दिया है, उसके बाद से आपको धमकियाँ मिल रही हैं या फिर ऑल्ट न्यूज़ के जो फ़ैक्ट चेकर है उन्होंने ट्वीट किया उसके बाद से मिल रही है?
देखिए, सबसे पहले तो जो मैंने कहा है, मैंने आ, कुछ रिलीजियस स्क्रिप्चर्स से पढ़ के बोला है, तो अगर आपको आपत्तिजनक लगता है तो वो तो सवाल ही बदल गया फिर, क्योंकि मैंने आ, मेरी मंशा नहीं है कि मैं किसी भी धर्म विशेष की कहीं पे भी उसके खिलाफ नफरत फैलाऊं या इंसल्ट करूं या गाली गलौज करूं या फिर माहौल ख़राब करूं। आ, जो लिखा है वो मैंने बोला है, और अगर वो कहीं गलत है तो मैं, आपको आपत्तिजनक लगता है तो फिर वो तो मैं कहूँगी कि मैंने तो नहीं लिखा और मैंने अपने मन से भी नहीं बनाया। अगर मैं गलत हूँ तो मैं इनवाइट करती हूँ किसी सीनियर इस्लामिक क्लरिक को आए और बताएं कि मेरे तथ्य बेकार हैं, मेरे तथ्य ठीक नहीं है, तो मैं अपने बयान को वापस भी लूंगी। परंतु आ, जिस स्क्रिप्चर में से मैंने पढ़ के बातें कही हैं और बखूबी वही कहा है, उसको तोड़ मरोड़ के पेश करने वाले एक बात पूरी होने दीजिए, एक अपने आप को फ़ैक्ट चेकर कहते हैं, जिसको मैं फेक न्यूज़ स्प्रेडर कहती हूँ। वो कह रहे हैं कि मैंने गाली दी, बता दीजिए कहाँ दी। वो कह रहे हैं कि मैंने नफरत फैलाई, भैया मैं तो जो लिखा है पढ़ के बता रही हूँ। वो कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं आ, मैं आ, माहौल खराब करने की और एक तरीके से हेट स्पीच टाइप कर रही हूँ। एक तो मैं बात बता दूं आपको, आ, ये जो कह रहे हैं जिन्होंने इसको ट्विस्ट मारा है, माहौल उन्होंने खराब तब से किया जब उन्होंने झूठ बोला, और उनका नाम है मोहम्मद ज़ुबैर, और वो एक so called fact check Alt News करके चलाते हैं। मैं उन्हें फेक न्यूज़ स्प्रेडर कहती हूँ कि जैसे मैंने उनसे पूछा कि आपने पूरी डिबेट क्यों नहीं अपलोड करी और आपने सिलेक्टिवली हेविली एडिट पोर्शन क्यों अपलोड किया, तो जवाब देने की जगह और फैक्ट चेक करने की जगह मुझसे कहते हैं कि जिस अन्य चैनल पे गई थी उस पे धर्म संसद की वीडियो अपलोड कर लो। आ, भाई साहब, आप बहुत बड़े फ़ैक्ट चेकर बताते हैं अपने आप को, जैसे मैं कहती हूँ फेक न्यूज़ स्प्रेडर। ना तो मैं किसी मीडिया चैनल में काम करती हूँ और धर्म संसद में ना तो मैं हिस्सा थी वहाँ पे और ना मैं धर्म संसद का यहाँ सपोर्ट कर रही हूँ।
नूपुर जी, मेरा सवाल आपसे ये है कि आपत्तिजनक शब्द इसलिए मैंने कहा क्योंकि अगर आपको वो आपत्तिजनक नहीं लगता है तो जो आपने कहा, जिस एडिटेड चीज़ को आ, मतलब जो एडिटेड पोर्शन है जिसको डाला गया है मोहम्मद ज़ुबैर की तरफ से, उस बयान को आप दोहरा सकती हैं?
देखिए, साफ बात तो मैं इतनी कहूंगी कि अब ये मामला सब जुडिस है। जिस तरीके की सत्तर हजार प्लस मुझे जान से मारने की धमकियां आई हैं, और मैं आपको बता दूं तो भारत से नहीं, विश्व भर से आ रही हैं। क्या आया है मेरे लिए? गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा, सर तन से जुदा। क्यों? क्योंकि मोहम्मद जुबैर ने कहा कि मैं नफरत फैला रही हूं। क्या आ रहा है कि मेरी माता का, मेरी माता जी का सामूहिक दुष्कर्म हुआ तो मैं पैदा हुई, और इसीलिए मेरा और मेरी बहन के साथ सामूहिक दुष्कर्म होना चाहिए। क्यों? क्योंकि मोहम्मद जुबैर ने, जो ऑल्ट न्यूज वाले हैं, उन्होंने कहा कि मैं गाली गलौज कर रही हूं। तीसरा कि मुझे और मेरे परिवारजनों को जान से मारना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मोहम्मद जुबैर ने कहा कि मैं नफरत फैला रही हूं। कृपया करके फैक्ट चेक करें, मैं इनवाइट करती हूं। मैं मोहम्मद जुबैर को ज्यादा इंटेलेक्चुअल नहीं समझती, ना जानकार समझती हूं। मैं इनवाइट करूंगी कि कोई इस्लामिक क्लरिक आए। देखिए, हम लोकतंत्र में रहते हैं, ये जगह सिविल डिबेट की है। अभी मुझे कुछ थ्रेट्स आई हैं जिसमें मेरे बलात्कार के साथ ये कहा गया है कि हमारे कृष्ण भगवान तो सामूहिक बलात्कारी थे, फोटो के साथ आया है। अब कृपया करके मुझे बताइए, मैं या किसी के भी नाम मुंह से आपने सुना है कि भैया जान से मार दो, बलात्कार कर दो, सुना आपने किसी के मुंह से? जिस तरीके का ये टारगेटिंग चल रही है, जिसमें करीबन एक लाख मैसेजेस सत्तर हजार बार पढ़ चुकी, मैं मजाक नहीं कर रही हूं। अब तो अस्सी हो गया होगा कि मैं परेशान होंगी, कितना फॉलो कर लूंगी।
हर जगह आपको जो सोशल मीडिया पर फोन कॉल।
गुस्ताखे। और आज सुबह मेरे पुराने घर पे तो लोग एकत्रित हो गए थे पूछने के लिए नूपुर शर्मा कहाँ है। मैं आपके द्वारा, आपके माध्यम से, देखिए सिविल सोसाइटी में इस चीज की जगह नहीं है। विचार विमर्श करिए, अच्छी बहस करिए, तथ्य अगर है तो उसके ऊपर दूसरा तथ्य दीजिए। अगर मैं कुछ कह रही हूँ गलत है तो आप उसको नकारिए, बताइए कि मैं कहाँ गलत हूँ, मैं अपना बयान वापस लूंगी। लेकिन जवाब में अगर आप मैं मुझे मेरे परिवार के साथ सामूहिक दुष्कर्म, सर तन से जुदा और जान से मारने की और खून खराबा करने की और माहौल बिगाड़ने की बात करेंगे, सिर्फ भारत से नहीं आ रही है, पाकिस्तान से, इंग्लैंड से, दुबई से, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज से और ऐसी तमाम जगहों से आ रही है। एक किसी ने मुझे अभी एक लिंक भेजा जिसके बारे में मुझे पता ही नहीं था, उन्होंने तो वो वाली कंपाइलेशन बनाई है जिसके बारे में मुझे पता ही नहीं था कि ये भी चल रहा है। इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे, अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, मेरे फोन पे, मेरे इनबॉक्स में, मेरे ईमेल पे, मेरे व्हाट्सएप पे। मैं इतना कहना चाहूंगी, अगर मुझे या मेरे परिवार में से एक सिविल सोसाइटी की डिबेट की जगह अगर मुझे या मेरे परिवारजनों में से किसी को भी इतनी सी भी हानि हुई तो उसमें डेढ़ सौ परसेंट मोहम्मद जुबैर जिम्मेदार है, क्योंकि उन्होंने नकली फर्जीवाड़ा फेक न्यूज फैलाया। फैक्ट चेक करने की जगह, सिविल डिबेट करने की जगह उन्होंने एक heavily edited selective video upload किया और जब उनसे पूछा कि आप सब कुछ दिखाइए तो उन्होंने बात से मुकर के बिल्कुल डाइवर्ट, डाइवर्जन मार लिया।
पर जो वीडियो मोहम्मद ज़ुबैर ने शेयर किया है वो डिस्टॉर्टेड है।
मैं आपको कह रही हूं वो हेविली एडिटेड है और अब मामला सब जुडिस है। मैंने अपनी कंप्लेन दर्ज कर दी है। इंटेलिजेंस इनपुट से मुझे पता चला है कि मुझे और मेरे परिवारजनों को ये सिर्फ हल्की नहीं है, बहुत सिवियर डेथ थ्रेट है। तो मैं पूछना चाहती हूं कि अगर, अ, किसी के स्क्रिप्चर से कुछ पढ़ना बोलना अगर मार काट की थ्रेट और धमकी इनवाइट करता है, तो फिर आदरणीय सर्वोच्च न्यायालय ने जो कहा था कि हम एक, अ, फ्रीडम ऑफ स्पीच की कंट्री है and free speech and dissent is a safety valve of a democracy, तो क्या वो सही नहीं था? तो ये कौन लोग हैं जो आदरणीय सर्वोच्च न्यायालय की बात ना मान के इस तरीके की बदसूरत धमकियां मेरे और मेरे परिवारजनों के को भेज रही हैं?
आपने, आपने जो पुलिस कंप्लेंट लिखाई है नूपुर, उसमें प-, शिकायतकर्ता, अ, मोहम्मद ज़ुबैर और सारी मतलब पुलिस को बाकायदा डिस्क्रिप्शंस दिया है, आपने सारी जानकारियाँ दी हैं। और हाँ, मतलब इसके साथ साथ एक और सवाल है, क्या आप सुरक्षा की मांग भी कर रही हैं?
जितना मेरे पास था। जी बिल्कुल कर रही हूं, और पुलिस कह रही है, मैं नहीं, कि आपके खिलाफ मोहम्मद जुबैर ने जो मुहिम छेड़ दी है फेक न्यूज स्प्रेड करके, ये कंट्रोल में नहीं आ रही क्योंकि ये भारत से भी बाहर से आ रही है। तो कल को अगर मेरे, मैं दोबारा तिबारा कहूंगी, मेरे परिवारजनों को, और मेरा तो पब्लिक प्रोफाइल है, हल्की सी भी हानि पहुंची तो इसमें केवल और केवल डेढ़ सौ प्रतिशत fake news spreader Mohammad Zubair जिम्मेदार हैं। साथ में मैं आपको कुछ सुनाना चाहूंगी। आशा रखती हूं कि मोहम्मद जुबैर इनके खिलाफ भी ऐसी मुहिम छेड़ेंगे तो फिर
There's a hadith in Bukhari that Prophet Muhammad, peace be upon him, married Hazrat Aisha, may Allah be pleased with her, at the age of 6 and consummated the marriage at the age of 9. The science says there's a hadith in Bukhari that Prophet Muhammad, peace be upon him, married Hazrat Aisha, may Allah be pleased with her, at the age of 6 and consummated the marriage at the age of 9. The science says there's a hadith In Bukhari, that Prophet Muhammad, peace be upon him, married Hazrat Aisha, may Allah be pleased with her, at the age of 6 and consummated the marriage at the age of 9.
अब अगर मैं आशा करती हूँ कि मोहम्मद ज़ुबैर का अगला ट्वीट होगा, मैंने तो खैर ऐसे कोट भी नहीं किया जैसे किए कि जाकिर नायक उनके धर्म के खिलाफ नफरत फैला रहे हैं, उनके धर्म को गाली दे रहे हैं और भावनाएं भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। और उसके बाद मैं भी देखती हूँ अगर एक लाख से ऊपर सर तन से जुदा की मांग और सामूहिक बलात्कार की मांग आती है तो क्यों नहीं करते? मैंने बोला ना, एक सिविल सोसाइटी है, डिबेट करते हैं। अगर किसी के स्क्रिप्चर से कुछ कोट करना, अगर नफरत फैलाना है तो सवाल ही बदल गया, सवाल ही बदल गया। और मैं आपको क्या दिखाऊं, क्या दिखाऊं मैं आपको, मैं क्या क्या दिखाऊं आपको?
The calls you are getting,
The calls I am getting, the messages I am getting, and मैं कितनी बारी दोहराऊं कम है। मेरे परिवार में से किसी को भी कुछ हुआ, करने वाला और उससे बड़ा अपराधी मोहम्मद ज़ुबैर रहेगा। देख लीजिए आप, ये देखिए सब, ये देख लीजिए आप सब। आपको फोकस करना है, देखिए। मैं चाहती हूं, मैं चाहती हूं दुनिया भर देखे।
ये सभी एक ही समुदाय के लोगों की तरफ से आपको कॉल्स आ रहे हैं, मेसेजेस आ रहे हैं।
मैं तो इतना, मुझे तो लोग बना के भेज रहे हैं, मुझे बता रहे हैं, इसको कंपाइल करके भेजा है हमारे एक समर्थक ने कि दीदी आपके खिलाफ बहुत सीरियस मामला चल रहा है, कौन कौन से शहर से, कौन कौन से वो लोग अपने आप, मेरे पास सच में इतना समय नहीं है अभी कि मैं एक लाख में एक लाख पढ़ूं, मेरे को अगला एक महीना लग जाएगा। मैं आपको बता नहीं सकती और बयान नहीं कर सकती कि मैं इकट्ठा ही नहीं कर पाऊंगी कहाँ कहाँ से किस किस तरीके की धमकी मुझे आई है। और आज तो सुबह जैसे मैंने आपको बताया, मेरे पुराने घर के अंदर लोग एकत्रित हो गए पूछने के लिए कि नूपुर शर्मा कहाँ है। ये बाकायदा मैंने commissioner of police Delhi headquarter में
पुलिस के में कंप्लेंट आई।
मैंने करी है। नेचुरली जब पुलिस ही कह रही है कि आपकी जान को खतरा है।
ठीक है, शुक्रिया बातचीत करने के लिए। तो नूपुर शर्मा इस वक्त ना सिर्फ उन्हों उनके धमकी भरे कॉल्स मिल रहे हैं, रेप थ्रेट्स और तमाम तरह की चीज़ें और उनको और उनके परिवार को मिल रहे हैं। और इस बीच नूपुर शर्मा का कहना है कि अगर उनको और उनके परिवार को कुछ भी होता है तो इसके पीछे कहीं ना कहीं जिन्होंने फैक्ट स्प्रेड की जगह पर गलत मैसेज फैलाया है, यानी मोहम्मद ज़ुबैर, वो जिम्मेदार होंगे। अपने सहयोगी डीसी मंजू के साथ निधिश्री, ABP News, दिल्ली।